आज हम बनाने वाले हैं अंडा काजुकडी सबसे पहले हम अंडो को उबाल लेंगे और उसमें छोड़े-छोटे छेत कर लेंगे ताकि वो अंडे तलते समें फुटेना अब हम एक कडाई में तेल करम करके अंडो को अलका ब्राउन होने तक के तल लेंगे तलने के बाद इसे निकाल लेंगे एक थाली में और जो बचा हुआ तेले उसमें हम खड़ा मसाला जिसमें हमने लिया है तेजपत्ता, दालचीनी और कुछ पीसा मसाला है जिसमें हमने पीसा है धनिया पाउडर, मिर्ची, अद्रक, लसून और दो लाल टमाटर इसको सब को मिलाकर हमने पेश्ट बना लिया है इसे भी इसमें डाल देंगे उसके बाद इसमें हल्दी और जो काजो हमने भीगो के रखे थे उन काजो को भी उसमें डाल देंगे अब इसे चलाते रहेंगे जब यह मसाला तेल छोड़ेने लगे तब हम उसमें ये जो तलेवी अंडे है इसको मिलाएंगे अब इसको थोड़ा सा मिलाएंगे इसमें स्वाधनुचार नमक डालेंगे और एक ग्लास पान जालेंगे अब इसे अच्छी तरह से पकने देंगे पकने के बाद हम इसे हरे धनी से गार्णिश करेंगे यह हमारी रेसिपी तयार है